इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. Wi-Fi DX सिर्प शुगर फ्री सूखी खांसी के इलाज के लिए इस्तिमाल की जाने वाली दवाओं का मिश्रण है. यह छीकने, नाक बहने, आँखों से पानी आने और गले में जलन जैसे अलजी के लक्षनों से राहत देता है. यह नाक में जमाव या जकरन से भी राहत देता है. वाइफाई डी एक्स सिर्फ शुगर फ्री भूजन के साथ या भूजन के बिना डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और अवधी में लिया जाता है. आपको दी जाने वाली खुराक आपकी स्थिती पर निर्भर करती है और आप दवा के प्रती कैसी प्रतिक्रिया करते हैं. आपको इस दवा को तब तक लेते रहना चाहिए जब तक आपका डॉक्टर सलाह देता है. यदि आप बहुत जल्दी इलाज बंद कर देते हैं तो आपके लक्षन वापस आ सकते हैं और आपकी स्थिती और खराब हो सकती है. अपनी स्वास्थ्य सेवा टीम को उन सभी अन्य दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं, क्योंकि कुछ इस दवा से प्रभावित हो सकती हैं या प्रभावित हो सकती हैं. सबसे आम दुश प्रभाव मतली, उल्टी, भूख ना लगना और सिर्दर्ध हैं. इन में से अधिकान शस्थाई हैं और आम तोर पर समय के साथ हल हो जाती हैं. अपने चिकित्सक से सीधे संपर्ग करें यदि आप इन में से किसी भी दुश प्रभाव के बारे में चिंतित हैं. यह दवा भी नींद का कारण बन सकती है. इसलिए जब तक आप यह नहीं जानते कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है. तब तक गाड़ी न चलाएं या ऐसा कुछ भी न करें जिसमें मानसिक ध्यान देने की आवशक्ता हो. इस दवा को लेते समय शराब पीने से बचें क्योंकि इससे आपकी नींद खराब हो सकती है. कभी भी स्वध दवा का समर्थन न करें या किसी अन्य व्यक्ति को अपनी दवा की सलाहा न दें. इस दवा को लेते समय परियाप्त मात्रा में तरल पदार्थ लेना फायदे होता है. इस दवा को लेने से पहले आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए कि क्या आप गर्भवती हैं, गर्भावस्था की योजना बना रही हैं या स्तनपान करा रही हैं. अगर आपको केड़नी या लीव की कोई बीमारी है तो आपको अपने डॉक्टर को भी बतान बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद